हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है एक नए टॉपिक के साथ। और दोस्तों हमारा आज का टॉपिक है rate analysis of gypsum plaster. दोस्तों इससे पहला जो हमारा रिलेशन था उसमें ना, उसमें हमने आपको सीमेंट प्लास्टर RATE ANALYSIS बताया था। आज हम आपको gypsum plaster rate analysis बताएंगे। दोस्तों ये मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको क्योंकि आजकल जितने भी प्रोजेक्ट हैं हमारे, रेजिडेंशियल हो गए, कमर्शियल्स हो गए, या फिर इन वो आपके हॉस्पिटल्स हो गए, उसमें सीमेंट प्लास्टर को रिप्लेस करता जा रहा है gypsum plaster, क्योंकि उसकी फिनिशिंग अच्छी आती है जिप्सम की, थोड़ा चीप भी पड़ता है, सस्ता भी पड़ता है। तो दोस्तों आज हम इसका आपको RATE ANALYSIS करके बताएंगे कि हम gypsum plaster को RATE ANALYSIS कैसे कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो आप स्टार्टिंग से एंड तक पूरा देखिएगा, जिससे कि आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएंगी। और मेरा दावा है कि अगर आप इसको पूरा अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको कभी gypsum plaster के RATE ANALYSIS में कोई दिक्कत नहीं आएगा। जैसे कि आपकी साइट का रेट होगा सत्ताईस रुपए स्क्वायर फीट, अट्ठाईस रुपए स्क्वायर फीट, तो ये कैसे निकलता है ये रेट, ये आपके दिमाग में हमेशा आया होगा। तो आज मैं आपको बताता हूं कि ये रेट एग्जैक्टली निकलता कैसे है। तो दोस्तों जैसे कि ये आप देख पा रहे हैं, मैंने एक रूम लिया है दस फीट बाय दस फीट का, ठीक है। तो और इसकी जैसे कि हमारा जो प्लास्टर होता है उसकी थिकनेस बारह एम एम होती है, तो मैंने इसकी थिकनेस भी यहाँ मेंशन की हुई है बारह एम एम, और ये मेरा साइज है दस फीट बाय दस फीट का एक स्क्वायर कमरा लिया हुआ है मैंने, ठीक है। तो अब मैं बात करता हूँ gypsum plaster की। gypsum plaster का जो मेरा बैग आता है वो पच्चीस केजी का भी आता है और चालीस केजी का भी आता है। तो मैं पच्चीस केजी का कंसिडर कर लेता हूँ अभी कि हमारा एलीट gypsum plaster जो आता है पच्चीस केजी का, इसकी डेंसिटी दोस्तों हमारी सात सौ केजी पर मीटर क्यूब के होती है gypsum plaster की, ठीक है। ये भी आप याद रखिएगा, सीमेंट प्लास्टर की चौदह सौ चालीस होती है और इसकी सात सौ केजी पर क्यूबिक मीटर होती है, ठीक है। तो अब हमने इस यहाँ जैसे ये हमारा टेन फीट बाई टेन फीट है, तो हमने एरिया ऑफ वॉल निकाल लिया, तो टेन इंटू टेन मेरा आ गया हंड्रेड स्क्वायर फीट। तो हम आपको हंड्रेड स्क्वायर फीट का RATE ANALYSIS करके बताएंगे gypsum plaster का, ठीक है दोस्तों। तो अब हम आते हैं सबसे पहले कंजप्शन ऑफ gypsum plaster, क्योंकि हमें जब RATE ANALYSIS करना है तो उसकी कंजप्शन निकालनी पड़ेगी। तो कंजप्शन ऑफ gypsum plaster, हमारा एक बैग gypsum plaster जो होता है वो कवर करता है उन्नीस से इक्कीस स्क्वायर फीट। इट डिपेंड्स कि वहां थोड़ा वैसे ज्यादा हो रहा है कि नहीं हो रहा, लेकिन ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो उन्नीस से इक्कीस स्क्वायर फीट के आसपास की बारह एमएम की थिकनेस में वो कवर करता है, ठीक है। तो हम अपने RATE ANALYSIS में निकालने के लिए इसको ट्वेंटी कंसिडर कर लेते हैं, क्योंकि इसका एवरेज, एवरेज ले लेते हैं हम, ठीक है। तो हमने ट्वेंटी एम एम का, ट्वेंटी स्क्वायर फीट कवर कर लिया हमारा एक gypsum plaster के बैग में, ठीक है। तो अब देखिए मेरा सौ स्क्वायर फीट एरिया है, बीस स्क्वायर फीट एक कट्टा कवर कर रहा है, तो मेरा बैग स्क्वायर कितना हो जाएगा, हंड्रेड ये डिवाइड बाय ट्वेंटी जो मैंने यहां से लिया, दैट इज फाइव बैग्स, ठीक है। तो अब मेरा फाइव बैग्स मतलब मुझे पांच बैग चाहिए सौ स्क्वायर मीटर करने के लिए। इसके बाद rate of gypsum plaster bag, ये मेरा पच्चीस किलो का जो है बैग मार्केट में सवा दो सौ रुपये का आता है, ठीक है। ये मैं कंसिडर कर रहा हूँ, शायद ऊपर नीचे भी हो सकता है क्योंकि प्राइसेस अप एंड डाउन होते रहते हैं। दोस्तों ये जो कवरेज है ये मेरी विद वेस्टेज है, सॉरी इसमें मेरा वेस्टेज कवर नहीं है, क्योंकि यहाँ वेस्टेज कवर हो जाएगा तो ये मेरे तेईस से चौबीस तक पहुंच जाएगा, लेकिन ये विदाउट वेस्टेज है, ठीक है। ये आइडियल है कि अगर मैं पच्चीस केजी का यूज करूंगा तो ये बीस स्क्वायर फीट कवर करेगा, ठीक है। तो मेरा रेट हो गया सवा दो सौ रुपये। इसके बाद देखिए अब मुझे कॉस्ट ऑफ जिप्सम बैग्स निकालनी है, तो मुझे कुछ नहीं करना इसके लिए। मेरे पांच बैग निकले थे और मेरे एक बैग की कीमत जो है वो सवा दो सौ रुपये है, ठीक है। तो मैंने एक बैग, पांच बैग को तो सवा दो सौ रुपये से इंटू कर दिया, तो मेरा ग्यारह सौ पच्चीस रुपये मेरी कॉस्ट निकल के आती है gypsum plaster के बैग की। लेकिन इसमें वेस्टेज भी होता है हमारा, तो हमने पांच परसेंट इसमें वेस्टेज पकड़ लिया अपना, ठीक है, क्योंकि मैंने बताया कि जो हमने कंजप्शन वाला कोफिशिएंट निकाला है उसमें वेस्टेज इंक्लूड नहीं है। तो पांच परसेंट मैंने वेस्टेज पकड़ी इसमें, तो मेरा पांच परसेंट ऑफ ग्यारह सौ पच्चीस ये आया छप्पन रुपये पच्चीस पैसे, ठीक है। तो छप्पन रुपये पच्चीस पैसे प्लस ये मैंने ऐड किया तो मेरा टोटल जो आएगा मेटल कॉस्ट, मैंने इसको टू फाइव को हटा दिया है इसमें से, तो ग्यारह सौ इक्यासी रुपये निकल कर आएगा, ठीक है। ये अप्रोक्स इसलिए लिखा है कि मैंने पॉइंट टू फाइव ये हटा दिया है इसमें से, तो मेरा ग्यारह सौ इक्कीस इक्यासी रुपये निकल के आता है hundred square meet hundred square feet के gypsum plaster करने के लिए। इसके बाद मैं इसमें दो परसेंट जो चार्जेस हैं मेरे वो मैं ट्रांसपोर्टेशन और इक्विपमेंट्स के जोड़ लेता हूँ। हालांकि इसमें बहुत ज़्यादा इक्विपमेंट वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती हमें और ट्रांसपोर्टेशन भी नहीं, बट जो स्टोर से हमारी लेबर सामान लेके आती है तो उसमें थोड़ी सी हमारी लेबर लग जाती है, और इक्विपमेंट जो हमारी मैं जो हमारे लेबर काम कर रही है, जो हमारे मिस्त्री काम कर रहे हैं, तो उसके अपने कुछ इक्विपमेंट्स होते हैं। अगर मैं उसको दो परसेंट लोड करता हूँ सिर्फ, तो दो परसेंट ऑफ ग्यारह सौ इक्यासी, ठीक है। तो ये मेरा मेटल कॉस्ट थी, इसमें मैंने दो परसेंट ऐड कर लिया तो मेरा ये आया तेईस रुपये बासठ बासठ पैसे, ठीक है। तो ये मेरा निकल के आ गया कि इतना ही मेरे ट्रांसपोर्टेशन और इक्विपमेंट में कॉस्ट लगेगी हंड्रेड स्क्वायर मीटर के लिए, हंड्रेड स्क्वायर फीट के लिए, ठीक है। अब मेरा मटेरियल निकल गया, क्योंकि जिप्सम gypsum plaster में जिप्सम के अलावा कोई और मटेरियल नहीं होता है, तो जिप्सम का हमारा मटेरियल का निकल चुका है। अब हम आते हैं लेबर पे। तो लेबर में दोस्तों जैसे एफिशिएंटली मैं बताऊं तो हमारी एफिशिएंसी एक मैसन और एक लेबर आठ घंटे में सौ स्क्वायर मीटर प्लास्टर कंप्लीट कर देती है। ये मोर लेस सीमेंट प्लास्टर के बराबर ही होता है, बहुत ज़्यादा वेरिएशंस नहीं आते। बट मुद्दे की बात क्या है इसमें कि इसकी जो मैन पावर होती है उसकी जो प्राइजेज हैं वो महंगे आते हैं। जो नॉर्मल मिस्त्री लेबर होती है उसके कम होते हैं, इसके थोड़े ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों हमने साढ़े सात सौ रुपये का यहाँ मैसन पकड़ा हुआ है और चार सौ रुपये की लेबर पकड़ी हुई है। ये अप एंड डाउन भी हो सकता है, शायद आपका जो एक मैसन का ग्यारह सौ रुपये का ही रेट दे रखा हो उसने, उसमें इंक्लूड एक मैसन ही आठ घंटे में हंड्रेड स्क्वायर फीट कर दे, उसका ग्यारह सौ रुपये रेट पकड़ रखा हो, तो वो भी एक मतलब दोनों चीज़ें बराबर ही हैं। हमने एक मैसन एक लेबर को साढ़े सात सौ और चार सौ में डिवाइड कर दिया और मेरा ग्यारह सौ पचास रुपये मेरी कॉस्ट निकल के आती है लेबर की, ठीक है दोस्तों। इसके बाद टोटल मैं निकालता हूँ, तो मेरी मटेरियल कॉस्ट ये थी, ठीक है, इसमें दो परसेंट ट्रांसपोर्टेशन और इक्विपमेंट का ये था, एंड मेरी जो लेबर कॉस्ट निकल गई वो ग्यारह सौ पचास रुपये ये निकल गया है। तो मैंने उन तीनों को इस जगह ऐड कर दिया है, ठीक है। तो ग्यारह सौ इक्यासी प्लस तेईस रुपये बासठ पैसे प्लस ग्यारह सौ पचास, तो मेरी हंड्रेड स्क्वायर फीट के प्लास्टर को करने के लिए तेईस सौ चौवन रुपये पॉइंट बासठ पैसे निकल कर आएगी कॉस्ट, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं, ये तो मेरा लेबर और उसका हो गया। अब आते हैं हम इसमें 15% ऐड कर देते हैं ओवरहेड्स का और कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट, ठीक है। अब 15% मैंने और ऐड कर दिया है इसमें, पंद्रह मतलब 15% ऑफ ये जो निकला है मेरा, ठीक है। तो ये मेरी फिगर निकल के आएगी सत्ताईस सौ सात रुपये पॉइंट एट वन थ्री पैसे। ये है मेरा total rate for hundred square feet, ठीक है। अब हम अब हम आते हैं कि पर स्क्वायर फीट और पर स्क्वायर मीटर पर मेरा कितनी कॉस्टिंग आती है। तो दोस्तों मैंने कुछ नहीं किया, पर स्क्वायर मीटर निकालने के लिए ये मेरा सत्ताईस सौ सात है, इसको सत्ताईस सौ आठ ही कंसिडर कर लेते हैं हम, ठीक है। ये मैंने फॉर एग्जांपल हम इसको सत्ताईस सौ आठ ही कर लेते हैं क्योंकि ये ये ठीक है। तो सत्ताईस सौ आठ डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो हंड्रेड मेरा हंड्रेड स्क्वायर फीट में है, उसको भी मैंने टेन पॉइंट सेवन सिक्स से डिवाइड कर दिया, ठीक है। इसके बाद मेरा ये निकल गया था सत्ताईस सौ आठ divide by nine point two nine which is equal to two ninety one. तो दोस्तों मेरे gypsum plaster की जो कॉस्ट आती है पर स्क्वायर मीटर वो आती है two ninety one point four nine, आपसे दो सौ नब्बे, दो सौ इक्यानवे भी बोल सकते हैं। अगर यही कॉस्ट मुझे पर स्क्वायर फीट में निकालनी है तो दोस्तों मुझे कुछ भी नहीं करना, मुझे इस कॉस्ट को टेन पॉइंट सेवन सिक्स से और डिवाइड कर देना है, क्योंकि one square metre equals to ten point seven six square feet. तो मैंने इस कॉस्ट को इस टेन पॉइंट सेवन सिक्स से डिवाइड और कर दिया, तो मेरी सत्ताईस रुपए के अप्रॉक्स निकल के आती है। तो दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं कि जैसे आपकी साइट का जो रेट होता है सत्ताईस रुपए पर स्क्वायर फीट विद मटेरियल, तो वो यहां से निकलता है। जैसे आप देख पा रहे हैं कहीं का सत्ताईस होता है, कहीं का अट्ठाईस होता है, कहीं का साढ़े सत्ताईस होता है, तो वो इवेंचुअली वो यहां से निकलता है, जैसे आप ये आप सामने देख पा रहे हैं। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि हमारा जो साइट का रेट होता है वो कहां से कैसे निकलता है, तो आपको इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं आएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इन केस अगर आपको कुछ कंफ्यूजन रह जाती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये कंफ्यूजन है, और आपको वीडियो अच्छा लगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best and thank you.